आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ सुपर हेल्दी वेरी टेस्टी gehun ke aate के बनी हुई biscuit. जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे gehun ke aate से biscuit, वो भी कढ़ाई में बनाएंगे। मात्र पाँच मिनट में ये biscuit बनकर तैयार हो जाएगा। बच्चे तो आपसे मांग मांग कर बार बार खाएंगे। तो आइए फ्रेंड्स, बिना किसी देर का super tasty very healthy very crunchy ये gehun ke aate ki biscuit बनाना स्टार्ट करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं ललिता और स्वागत करती हूं आप सबका LALITA KITCHEN में। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, प्यारा सा लाइक कीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा। तो biscuit बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे एक कप गेहूं का आटा। तो मैं एक कप गेहूं का आटा ले ली हूँ। साथ ही इसमें छः चम्मच ले ली हूँ सूजी। सूजी से हमारा जो biscuit है वो क्रंची बनेगा। साथ ही इसमें चार पांच इलायची को मैं खोल ली हूँ, हरी इलायची जो आती है छोटी वाली, उसको खोल करके ले ली हूँ। आप इलायची, मैं खड़ी इलायची का यूज़ कर रही हूँ, आप इसकी जगह इलायची का पाउडर भी ले सकते हैं। अब इन्हें मिक्स करेंगे और ये देखिए मैं पाँच छः चम्मच तेल ले ली हूँ। तो थोड़ा थोड़ा करके तेल इसमें डालेंगे। आप देख लीजिएगा आटा अगर ज़्यादा मोटी होगी या बारीक आटा, कैसा आप आटा यूज़ करते हो उसके अनुसार आपको तेल इसमें डालना होगा। तो ये देखिए इस तरीके से आप चेक कर लीजिएगा। जैसे आप इसे बांध कर देखिएगा मुट्ठी में तो ये बंध जाना चाहिए। जब ये बंध जाएगा तो समझिए कि परफेक्ट इसमें मोम डाला हुआ है। तो और इसे क्या करेंगे, साइड में रख देंगे इसे। और अब एक लेंगे बाउल, इसमें डालेंगे एक कटोरी चीनी, यानी जिस कटोरी से जिस कप से हम आटा लिए थे सेम उसी कटोरी उसी कप से चीनी लेंगे और आधा कटोरी इसमें पानी डालेंगे। एक कटोरी चीनी है तो आधा कटोरी पानी डाल देंगे। अब इसी चीनी और पानी से हमें आटा को गूँथना है। बिल्कुल बाज़ार वाली biscuit बनेगी फ्रेंड्स, ये देखिए। तो अब इसमें चीनी और पानी डाल करके अच्छा सा आटा लगा लेंगे, सख्त आटा लगाएंगे। और biscuit तो आपको बिल्कुल वैसा ही दिखेगा बाज़ार वाली, जो चीनी ऊपर से दिखता है ना चीनी biscuit में, जस्ट उसी टाइप को आपको biscuit लगेगा और खाने में भी टेस्टी लगेगा और ये हेल्दी तो है क्योंकि gehun ke aate से बना हुआ और घर में बना हुआ है। तो इस तरीके से आटा को गूँथ लेंगे, एक ही बार में नहीं डालेंगे चीनी पानी को, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। तो ये देखिए आटा लगाकर मैं तैयार कर ली। अब एक बार इन्हें मिक्स कर लेंगे। तो इस तरीके का हमें आटा लगाना है।
और एक बड़ी सी लोइयाँ तोड़ लेंगे इसमें से और चकले पे रखेंगे और इस तरीके से मिलाएंगे और हमें इन्हें बेलना है सिंपली। आप कैसा भी बेल लीजिए, क्योंकि बाद में इसकी कटिंग करनी है तो आप ये कोई ज़रूरी नहीं कि गोले शेप में ही आपको बेलना है या गोला ही बेलना है। जैसा बेल जाए आप आराम से बेलिए, क्योंकि साइड साइड में किनारे किनारे हमें इसका काट करके कटिंग करके हटा लेना है। तो इसलिए इस ये ये नहीं देखना है कि गोला हो रहा है कि नहीं बेलने में, जैसा बेला रहा है वैसा बेलते जाइए। तो ये देखिए मैं इतने बड़े साइज़ का बेल ली हूँ। अब साइड से सारे किनारे को हम हटा देंगे और फिर इस आटा को दोबारा यूज़ करेंगे। जब बेलेंगे तो उसमें आटा लगाएंगे ये वाली और फिर से बेलेंगे। अभी हटा देंगे फ़िलहाल। इधर से भी काट लेंगे चारों तरफ से। और इधर वाले किनारे को भी काट लेंगे। अब इसमें चार बिस्किट बनाएंगे। एक बीच से इस तरीके से कट लगाएंगे। अब ये दो भाग में बट गया। अब एक और एक एक भाग इसमें लगाएंगे, यानी बीच से इसमें कट लगाएंगे और उसमें भी कट लगाएंगे। तो ये देखिए चार बिस्किट जो है हमारी देखिए तैयार हो गई। इस तरीके का हमें आप गोले शेप में भी काट सकते हैं। कोई बोतल का ढक्कन हो या कोई अच्छा ढक्कन हो तो आप गोले शेप में कोई आकार हो या छोटी कटोरी हो तो आप उससे भी काट करके गोले शेप में भी आप बना सकते हैं। तो ये देखिए अब एक चक्कू लेंगे और इसी इस तरीके से हमें इसका डिज़ाइन बनाना है इसके ऊपर। आप डिज़ाइन अपनी मनपसंद कैसे भी बना सकते हैं। तो इस तरीके से मैं डिज़ाइन बना दी। ये देखिए बहुत ही सिंपली। तो ये देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है और बहुत ही ये देखने में भी अच्छी है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। बिल्कुल परफेक्ट बाज़ार वाली बिस्किट बना कर तैयार करेंगे, वो भी बिना बेक किए कढ़ाई में जल्दी से। तो सारे बिस्किट सेम तरीके से तैयार करेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए सारे बिस्किट को मैं सेम तरीके से तैयार कर ली। अब चल चलिए चलते हैं इन्हें फ्राई कर लेंगे। तो गैस ऑन करके कढ़ाई में पहले से ही तेल डाल के मैं रख दी थी और तेल जो है गर्म हो गया है और इन्हें बिल्कुल लो फ्लेम पे हमें तलना है। तो पहले छोटा सा टुकड़ा डालकर चेक कर लेंगे तो तेल हमारी गर्म है। अब लो फ्लेम कर लेंगे और धीमी आंच पे इन्हें हमें सेकना है, बिल्कुल धीमी आंच पे। और जब एक साइड से गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो ही दूसरे साइड से इन्हें पलटेंगे। और एक बार में उतना ही डालिएगा जितना आपके कढ़ाई में आ सके। तो ये देखिए एक साइड से सिक गया है, अब इसे दूसरे साइड से पलट देंगे।
और दोनों साइड से इन्हें अच्छे से crispy होने होते तक इन्हें तल लेंगे। और बिल्कुल सावधानी से पलटिएगा, वरना ये टूट सकता है। जब सीखेगा तो पलटिएगा तो नहीं टूटेगा, अगर आप ऐसे ही पलट दीजिएगा तो टूट जाएगा। तो जब पहले एक साइड से सीख जाएगा तो ही पलटना है। तो ये देखिए, ये दोनों साइड से crispy हो गया है और परफेक्ट कलर भी आ गया है इसका, देख सकते हैं आप बिस्किट का। और इस तरीके से किनारे पे लाकर एक एक करके सारे बिस्किट को निकाल लेंगे। किनारे पे तेल ला करके जो तेल एक्स्ट्रा होता है वो कढ़ाई में वापस चला जाएगा। और ये देखिए, आपको बिस्किट में एक एक चीनी के दाने भी दिख रहे होंगे। और सेम तरीके से दूसरा बैच भी तैयार कर लेंगे। यकीन मानिए फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी बनता है बिस्किट। आप बनाकर बच्चे को खिलाएंगे तो बच्चे बाहर का बिस्किट आपसे नहीं मांगेंगे। और ये सबसे ज़्यादा हेल्दी है। हेल्दी हेल्दी इसलिए है क्योंकि ये gehun ke aate का बना हुआ है, घर में बनाया हुआ है, तो अच्छा है आप बना करके। और इसकी सेल्फ लाइफ भी रहती है, दो से तीन मंथ आप बना करके आराम से डब्बे में स्टोर करके आप रख सकते हैं। जैसे मैं पानी के साथ आटा को गूँथी, आप चाहें तो दूध में भी गूँथ सकते हैं, लेकिन दूध में जो आटा गूँथिएगा मिल्क के साथ तो वो उसका सेल्फ लाइफ उतना नहीं होता है, इसका ज़्यादा सेल्फ लाइफ होता है। तो ये देखिए, आपको एक एक दाना दिख रहा होगा चीनी का, खड़ी खड़ी जो चीनी है वो दिख रही है। तो इसलिए मैं पानी में गूँथ कर बनाई हूँ। अगर तुरंत से बनाकर तुरंत खाना हो तो आप पानी की जगह दूध में भी, मिल्क में भी बना सकते हैं इस बिस्किट को, लेकिन उसका सेल्फ लाइफ ज़्यादा नहीं होगा। और ये जो ये जो बिस्किट मैं बनाई हूँ, इसको आप दो से तीन मंथ के लिए आराम से स्टोर करके आप रख सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। फाइनली फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आप लोगों को ये gehun ke aate ki biscuit बेहद पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो एक लाइक कर दीजिएगा, साथ ही अपने फैमिली एंड फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा। चैनल पर न्यू है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके ऑल पर सेलेक्ट कर दीजिएगा। फ्रेंड्स, मैं फिर मिलूंगी एक न्यू रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय। और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये बिस्किट कैसी लगी।